खबर वही जो पब्लिक ने कही। आप पब्लिक न्यूज़ पर खबर सुन रहे हैं। प्रस्तुत है आज शाम तक की प्रमुख खबरें, राष्ट्रीय खबरें। संसद में आज दिखी किसान आंदोलन की तपिश। किसान विरोधी बिल वापस लो। राज्यसभा के बाद लोकसभा में भी विपक्षी सांसदों की नारेबाजी। सदन की कार्यवाही स्थगित। राकेश टिकैत ने कहा, सड़कों को बंद कर किसानों को बदनाम करने की साजिश रच रही है दिल्ली पुलिस। किसान नेता राकेश टिकैत से शिवसेना सांसद संजय राउत ने की मुलाकात। कहा, जो संदेश हमें देना था वो हम दे चुके। गाजीपुर सीमा को पत्थरों व कटीले तार लगाकर बंद करने के बाद पुलिस बजा रही है डीजे ताकि किसान नेता फोन पर बात ना कर सकें और उनकी मीटिंग न हो सके। गाजीपुर बॉर्डर पर पुलिस आयुक्त ने किया सुरक्षा इंतजामों का निरीक्षण। आज भारत के शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की डेटशीट जारी की। बेंगलुरु में एचएल की उत्पादन लाइन का राजनाथ सिंह ने उद्घाटन करते हुए कहा, यह आत्मनिर्भर भारत अभियान की मजबूती में एक बड़ा कदम साबित होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह की राजद्रोह वाली याचिका पर आदेश पारित करने से किया इनकार। मोदी सरकार पर प्रियंका गांधी वाड्रा ने हमला बोलते हुए कहा, प्रधानमंत्री जी अपने किसानों से ही युद्ध। वहीं rahulgandhi ने कहा, पुल बनाइए, दीवार नहीं। आर्मी के दो शीर्ष कमांडरों के बीच मतभेद के चलते भारतीय सेना ने दिए कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के आदेश। इजराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू से पीएम मोदी ने कहा, आतंकियों को सजा दिलाने में पूरी ताकत झोंक देंगे। पानीपत में वैक्सीनेशन का दूसरा फेज 8 फरवरी से शुरू। राजस्व व पंचायती राज कर्मचारियों को लगेगा कोरोना का टीका। BJP मुख्यालय से नाम फाइनल होते ही बिहार में हो जाएगा नीतीश सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार। बिहार BJP ने भेजे संभावित मंत्रियों के नाम। मध्य प्रदेश के बैतूल में किसानों के साथ धोखाधड़ी, रिपोर्ट दर्ज नहीं। विदेश की खबरें, चीन में कोरोना का नकली टीका बनाने के आरोप में 80 लोग गिरफ्तार। दिल्ली की खबरें, दिल्ली में 4 फरवरी से सामान्य होंगी एम्स की ओपीडी सेवा। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने कहा, सेना को और समृद्ध बनाएगा बजट। किसान प्रदर्शन के चलते दिल्ली के N H twenty four, N H nine, road number छप्पन, सत्तावन A, Kondli paper market, Telco T point, EDM mall, Akshardham और निज़ामुद्दीन खट्टा की ओर डाइवर्ट किया गया यातायात। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड की खबरें। जल्द ही लेखपालों को इंटरनेट चलाने के लिए योगी सरकार देगी डाटा चार्जेस। वाराणसी से कैश लेकर मुंबई जा रहे तीन लोगों को मध्य प्रदेश की कुरई पुलिस ने सिवनी नागपुर नेशनल हाईवे से किया गिरफ्तार। प्रियंका गांधी को पत्र लिखकर भाजपा विधायक अलका राय ने पंजाब सरकार पर लगाया मुख्तार अंसारी को बचाने का आरोप। राम मंदिर निर्माण के लिए अब तक खातों में आए 350 करोड़ रुपए।
प्रयागराज में फिर से चलेगी रांची नई दिल्ली गरीब रथ एक्सप्रेस, कोलकाता उदयपुर अनन्या एक्सप्रेस। प्रयागराज में क्राइम ब्रांच सिपाही बनकर गुंडा टैक्स मांगने वाले तीन गिरफ्तार। गोरखपुर के यूपी बाल आयोग ने कुशीनगर के डीएम से मांगी रिपोर्ट, मासूम से दुष्कर्म मामले में की पूछताछ। हल्द्वानी में कांग्रेस ने नेता प्रतिपक्ष के नेतृत्व में BJP सरकार के खिलाफ किया विरोध प्रदर्शन। देहरादून में जिलाधिकारी के साथ बैठक में हुआ फैसला, शहीद स्मारक दूसरी जगह नहीं होगा शिफ्ट। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने गांधी शताब्दी अस्पताल में किया आईसीयू का लोकार्पण। उत्तराखंड मंत्रिमंडल की आज हुई बैठक, कुंभ की एसओपी पर होगा मंथन। व्यापार की खबरें, एचडीएफसी बैंक के इंफ्रास्ट्रक्चर की जांच के लिए आरबीआई ने नियुक्त की बाहरी फर्म। अमेरिका भारत रणनीतिक एवं साझेदारी मंच ने बजट 2021-2022 की प्रशंसा करते हुए कहा, भारत को 5000 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने में मददगार होगा आम बजट। खेल की खबरें, टेस्ट सीरीज के दौरान चोटिल होने के बाद टीम इंडिया में हुई केएल राहुल की वापसी। सेरेना विलियम्स ने टूर्नामेंट के पहले दौर में डारिया को दी मात, अमेरिका की कोको को करना पड़ा संघर्ष। खेल प्रावधानों को शिथिल करने का अधिकार सरकार के पास होगा, खेल मंत्रालय। मनोरंजन की खबरें, बिग बॉस 14 में घर में बदले रिश्तों के समीकरण, निक्की ने राहुल को किया नॉमिनेट। बॉलीवुड अभिनेत्री कृति खरबंदा को पिछले साल मलेरिया हो जाने के कारण घट गया था छः किलो वजन। व्हाइट बिकनी में बीच पर दिशा पटानी ने दिया बोल्ड पोज, बोले फैंस आग लगा दी। बिग बॉस 14 की सदस्य देवोलीना ने अर्शी खान को दी गाली व साथ ही किए अश्लील इशारे। पीएम मोदी से फैंस ने फिल्म KGF 2 की रिलीज के दिन नेशनल हॉलिडे की घोषणा करने का किया अनुरोध।